भांग के नशे में ईशान से सच बोल बैठी रीवा, बताया सभी को देखकर कैसा लगता है। gum hai kisi ke pyyaar mein सीरियल में मुकुल मामा अन्वी को अपनी चालाकी बताएगा। वह कहेगा कि ये उन दोनों का सीक्रेट है, वह पूरी दुनिया को क्यों बताना चाहती है। अन्वी मामा की हरकत पर सहम जाएगी। मामा बोलेगा कि अन्वी को इसकी सजा मिलनी चाहिए। मामा अन्वी को दिखाएगा कि सारे लोग बेफिक्र हैं, किसी ने उसकी बात नहीं सुनी। वह रोएगी, कोई उसकी बात नहीं सुनेगा। मामा अपनी होशियारी पर खुश होगा। मामा होली पार्टी में अन्वी को टॉर्चर करेगा, कहेगा आई लव यू. वह अपना सीक्रेट किसी को कैसे बता सकती है। सब नशे में डांस करेंगे। अन्वी की बात कोई नहीं सुनेगा। भांग के नशे में रीवा और ईशान बात करेंगे। रीवा कहेगी कि उसके पास सब है पर वह नहीं है। रीवा असली ईशान को अपनी इमेजिनेशन समझेगी, उससे अपने दिल की बात बोलेगी। कहेगी कि वह जब भी उसे सवी के साथ देखती है तो उसके दिल में दर्द होता है। रीवा कहेगी कि वह उसे कभी बताती नहीं क्योंकि दिल का बोझ नहीं बढ़ाना चाहती। कहेगी सवी के साथ ईशान को देखकर रोना आता है। बोलेगी कि सवी के गले में मंगलसूत्र देखकर लगता है कि उसके गले में होना चाहिए था। ईशान उसे सॉरी बोलेगा। रीवा पूछेगी कि ईशान ने सवी की मांग भर दी, उसकी क्यों नहीं भरी। वह जिद करेगी कि ईशान उसकी मांग भरे। रीवा की मांग भरने जाएगा ईशान। ईशान बोलेगा कि वह उसकी मांग भर देगा। रीवा रोने लगेगी कि ईशान ने धोखा दिया। ईशान रीवा को घर के मंदिर में लाएगा और सिंदूर से उसकी मांग भरने लगेगा। तब तक सभी वहां पहुंच जाएगी। वह भी भांग के नशे में ईशान को पूरनपोली खिलाने आएगी। वह ईशान के हाथ से सिंदूर लेकर रख देगी और कहेगी कि ये गुलाल नहीं है। वह ईशान के हाथ धुला देगी। सभी पूछेगी कि ईशान रीवा से प्यार करता है तो सभी से शादी क्यों की। ईशान और रीवा कहेंगे कि वे एक दूसरे को प्यार करते हैं। सभी बोलेगी कि वह मनहूस है, उसकी वजह से ईशान की लाइफ में दिक्कतें हो रही हैं। ईशान भांग के नशे में सभी को बताने बैठेगा कि उसने किस मजबूरी में सभी से शादी की। मामा अन्वी को धमकाएगा कि सब उसे ही झूठा समझेंगे, उसके सारे रिश्ते खराब हो जाएंगे। वह उसे बोलेगा कि वह किसी को कुछ न बताए। ईशान पूरी बात नहीं बताएगा। वे लोग फिर सिंदूर खोजने लगेंगे। ईशान सभी के कंधे पर सो जाएगा।
फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।